तो भाई BSNL के आए हैं कुछ तड़कते भड़कते प्लान्स, ऐसे प्लान्स आए हैं कि JIO, Airtel, Vi और सारे प्राइवेट कंपनियों के होश उड़ गए हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग उसी बारे में बात करने वाले हैं और ऐसे तीन आपको प्लान्स बताऊंगा, आप सुन के भी भौचक्के रह जाएंगे और बिल्कुल आपको कुछ समझ नहीं आएगा कि आप BSNL का सिम लें या किसी और ऑपरेटर्स में जाएं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इधर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा होगा, उसे दबा दीजिए ताकि ऐसी ही वीडियोस जो मैं BSNL से रिलेटेड या किसी और टेलीकॉम ऑपरेटर से रिलेटेड लाऊं तो आपको तुरंत सबसे पहले मिले। तो वापस हम लोग आते हैं टॉपिक पे और हम लोग बात कर रहे थे कि BSNL का जो नए प्लान्स आए हैं उनके रेट्स क्या रहेंगे। तो सबसे पहला जो प्लान निकल के आ रहा है वो चार सौ सैंतालीस रुपये का निकल के आ रहा है, जिसकी वैलिडिटी आपको देखने को मिलेगी साठ दिन की। उसमें आपको मिलेगा three G B data per day और अनलिमिटेड कॉल और सौ एस एम एस की सुविधा मिलेगी। तो देखिए अगर आप कंपेयर करेंगे इसको JIO से, Airtel से, वी से, तो आपको काफ़ी सस्ते प्लान्स मिल रहे हैं। साठ दिन का प्लान मिल रहा है सिर्फ चार सौ सैंतालीस रुपये में। तो वहीं हम बढ़े, अगर दूसरा प्लान मैं आपको बताऊं तो जो दूसरा प्लान है वो पूरे छः महीने का होने वाला है और उसकी जो प्राइसिंग रहने वाली है नौ सौ सत्तानबे रुपये, यानी नाइन हंड्रेड नाइन्टी सेवन रुपीज़ में आपको three G B data per day, hundred S M S और अनलिमिटेड कॉलिंग की सुविधा मिलेगी। तो अगर इसको भी हम किसी प्राइवेट कंपनी से कंपेयर करेंगे तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। छः महीने की वैलिडिटी मिल जाती है लगभग आपको एक हज़ार रुपये में। तो सबसे लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि किसको कौन सा प्लान लेना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको तीसरा प्लान बता देता हूं, फिर तीनों का डिस्कशन करते हैं कि आपके लिए कौन सा बेस्ट है। तो जो तीसरा प्लान है वो ट्रिपल सिक्स का है, यानी छः सौ छाछठ रुपये का है। इसकी प्लान वैलिडिटी है जो है एक सौ दस दिन और इसमें two G B data per day, unlimited calling और सौ S M S per day आपको मिलते हैं। अभी अगर मेरी कल वाली वीडियो आपने देखी होगी जिसमें मैंने BSNL के प्लान्स और JIO के प्लान्स को कंपेयर किया है, तो उसमें मैंने आपको बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि आपके लिए कौन से बेस्ट प्लान्स हैं JIO में और आपके लिए कौन से बेस्ट प्लान्स हैं BSNL में, आपको कौन सा लेना चाहिए, BSNL का नेटवर्क कहाँ पे आता है। ऐसी काफ़ी सारी वीडियोस जो है मैंने बना के रखी हैं, तो, तो आपको वो वीडियोस का लिंक जो है आई बटन में या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से चेक कर लीजिए, उसमें आप बिल्कुल क्लियरली आप समझ जाएंगे। वैसे थोड़ा बहुत मैं इस वीडियो में भी बता देता हूँ कि जैसे मैंने प्राइसिंग बताई अभी BSNL के प्लान्स की चार सौ सैंतालीस रुपये, छः सौ छाछठ रुपये और नौ सौ सत्तानबे रुपये। तो अगर इसे कंपेयर करेंगे हम JIO, Airtel, Vi से या किसी भी प्राइवेट कंपनी से अगर हम कंपेयर करेंगे तो काफ़ी यार ज़मीन आसमान का अंतर है और कोई कंपैरिजन ही नहीं बनता। तो अभी काफ़ी लोग कमेंट करेंगे कि भाई BSNL के नेटवर्क ही नहीं आते। तो मैं बता दूं, अगर आपके एरिया में नेटवर्क नहीं आते तो बहुत जल्द आपके एरिया में नेटवर्क आ जाएंगे और 4G के नेटवर्क्स आपको मिलेंगे BSNL की तरफ से। और BSNL ने यह भी क्लियर कर दिया था कि जब भी वो 4G लाएगा तो उसके प्लान जो है 3G वाले ही प्लान्स रहेंगे, यानी जो आपको छः सौ छाछठ रुपये में बेनिफिट्स मिल रहे हैं वही आपको आने वाले टाइम में भी मिलेंगे, तो कोई भी बदलाव नहीं होने वाला है। तो मेरे हिसाब से जो ज़्यादा डिजिटली लोग हैं वही लोग 5G की तरफ भागेंगे, बाकी जो नॉर्मल डेली यूज़र्स हैं या जिनको ज़्यादा काम नहीं है वो BSNL 4G पे ही स्विच करेंगे, क्योंकि उनको सस्ते दाम में एक अच्छी सर्विस मिल रही है। तो आपके एरिया में कौन सा नेटवर्क अच्छा है, आप कौन सा सिम लेने जा रहे हैं या आप दूसरों को कौन सा सिम लेने के लिए प्रेरित करेंगे, तो नीचे कमेंट बॉक्स में बिल्कुल कमेंट करना ना भूलेगा। चाहे वो आपकी कोई कंप्लेन हो या आपका कोई क्वेश्चन हो, आप कुछ भी नीचे कमेंट कर सकते हैं। मैं 100% उस पर एक वीडियो बनाऊंगा या आपको वहीं पे जो है रिप्लाई दे दूंगा। तो I hope आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक कर देना। आज की इस वीडियो का लाइक टारगेट रखते हैं 150 लाइक। I hope आप सभी लोग पूरा कर दोगे, वैसे आप लोग इससे ज़्यादा ही कर देते हो। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।